असलाम अलेकुम इंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है आज हम आपको एक साथ अलग-अलग तीन दुर्गटनाओं की ख़बर बता रहे हैं पहली दुर्गटना ठाने के पांच पाखाडी इलाके में हुई है दुसरी दुर्गटना बदलापुर की M.I.D.C. इलाके के केमिकल कमपनी में हुई है तो तीसरी दुर्गटना मंबईपुने एकस्प्रेस वे पर एक सिमेंट ट्रक जो है दो गाडियों पर उसने दो गाडियों को टक्कर मार देने के कारण एक कार जो है 100 फिट नीचे दरी में गिर गई नीचे खाई में गिर गई जिसमें से पहली दुर्गटना जो है ठाने पांच पाखाडी में क्याफे कॉफी डे करके एक कॉफी शॉप है इस कॉफी शॉप में सुबो नौ बजे के करीब अचानक आग लगी प्राथमिक अंदास के अनुसार ये शॉट सर्किट के कारण आग लगी है ठाने मनपा के अगनी शमंदल ने वक्त पर पहुँचकर आग को बुझाया और काबू पा लिया तो देखिए किस तरीके से जो है ठाने पाच पाकाडी के क्याफे कॉफी डे यानि जो सी सी डी के नाम से जादा जाना जाता है ये कॉफी शॉप इसमें कैसे आग लगी उसके आप विजवल्स देखिए इसी तरह से बदलापूर M.I.D.C. इलाके की एक केमिकल कमपनी है जिसका नाम है प्लैटिनियम पॉलीमेर केमिकल कमपनी इसमें तकरीबन साड़े तस ग्यारा वजे के करीब आग लगी आग ने बड़ा भीशन रूप धारन कर लिया था और आग पूरी कमपनी में फैल गयानक थी देखिए आप इसके फूटेश के अंदर इसके विज्वेल के अंदर इसी तरह से मुंबई पुने एक्सप्रेस वेपर जो है तकरीबन बारा बजे के करीब जो है एक सिमेंट ट्रक जो है वो जा रहा था तो सामने की दिशा से वो पुने जाने वाली लेन पर च नीचे जाकर खाई में गिरी इसमें से एक महिला की जो है जगा पर ही मौत हुई है घटनास्तल की तस्वीर हम आपको इस खबर में दिखा रहे हैं देखिए किस तरह से सिमेंट की गोनिया जो है इस जोरदा टक्कर के बाद पूरे रोड पर बिखरी हुई है और नीचे खा चार मौते और तीन लोगों का घायल होने का यह पूरा जो दुरघटनाओं का चार दिसंबर का सिलसिला जो है अलग-अलग दुरघटनाए हुई है उसकी पूरी जानकारी देने वाली थी आज की यह हमारी खबर जल्दी आजिर होंगे हम अपनी अगली खबर के साथ